यूट्यूब चैनल Study Tips पर। आशा करता हूँ आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, आज है 11 जून 2021 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बन सकते हैं वो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। सेशन को स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, जिससे आपको current affairs के सेक्शन में एक कॉन्फिडेंस फील हो, एक इंप्रूवमेंट फील हो। अगर आपको इस वीडियो के पीडीएफ का पीडीएफ को डाउनलोड करना है तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना होगा, जिसका कि लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। विश्व विश्व भूगर्भ जल दिवस किस दिन मनाया गया? विश्व भूगर्भ जल दिवस मनाया जाता है दोस्तों 10 जून को। कब मनाया जाता है? 10 जून को मनाया जाता है। तो याद रखना है, विश्व भूगर्भ यानी कि वर्ल्ड ग्राउंड वाटर डे किस दिन मनाया जाता है? 10 जून को। ये ये डे जो मनाया जाता है किस लिए मनाया जाता है? तो देखिए, अभी जो जिस तरह का स्थिति अभी सिचुएशन बना हुआ है पूरे वर्ल्ड में, या ये यूँ कहे कि हमारे आसपास का एरिया जो, जो है उसके अराउंड सराउंड में ये जो स्थिति बना हुआ है कि जो वर्ल्ड ग्राउंड वाटर, जो ग्राउंड वाटर को बहुत ही क्षति पहुंच रहा है, बहुत सारे ह्यूमंस एक्टिविटीज़ के कारण जो ग्राउंड वाटर को क्या हो रहा है, बहुत ही क्षति पहुंच रहा है। प्लांटेशन, आर्टिफिशियल वाटर का प्लांट लगाया जा रहा है, लोग क्या कर रहे हैं, सिंगल यूज प्लास्टिक को बहुत ज़्यादा यूज कर रहे हैं। तो इस कारण से जो ग्राउंड वाटर में बहुत ज़्यादा क्षति देखने को मिल रही है, इसको इसके अवेयरनेस के लिए वर्ल्ड ग्राउंड वाटर डे मनाया जाता है 10 जून को। ठीक है, तो जून मंथ के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज है उसको एक बार हम लोग रिवीजन कर लेंगे, उसको एक बार हम लोग रिवीजन कर लेंगे, जिससे कि जून मंथ के सारे इंपॉर्टेंट डेज याद हो जाएं और हमारे लिए ये एग्जाम में क्वेश्चन अगर आए तो आप उसे टिक लगा टिक लगा कर आ पाएँ। देखिए, फर्स्ट जून को मनाया जाता था global parents day, first June को मनाया जाता है ग्लोबल पेरेंट्स डे। ठीक है, वहीं सेकेंड जून को मनाया जाता है इंटरनेशनल सेक्स वर्कर डे और सेकेंड जून को ही मनाया जाता है तेलंगाना फॉर्मेशन डे। तेलंगाना का जो फॉर्मेशन हुआ था 2 जून 2014 को हुआ था, 2 जून 2014, और इसी दिन के इसी दिन को मनाया जाता है तेलंगाना फॉर्मेशन डे। उनतीसवां राज्य के रूप में इसकी स्थापना हुई थी। अभी हालांकि इंडिया में 28 राज्य हैं, वो क्यों हैं आप लोगों को पता होगा। थर्ड जून को मनाया जाता है वर्ल्ड बाईसाइकिल डे, थर्ड जून को वर्ल्ड बाईसाइकिल डे। वहीं फोर्थ जून को international day of innocent children victims of aggression, international day of innocent children victims of aggression. दो या तीन बार आपको बोल जाना है और डेली वीडियो को देखने से आपको याद रहेगा। 5 जून को मनाया जाता है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे और इसका थीम रहा था इस बार इकोसिस्टम रीस्टोरेशन, इकोसिस्टम रीस्टोरेशन। इसे भी आपको याद रखना है क्योंकि इंपॉर्टेंट डेज के थीम्स भी पूछ लिए जाते हैं, इकोसिस्टम रिस्टोरेशन। तो वही बात करते हैं 7 जून को कौन सा डे मनाया गया, international level crossing awareness day और वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे भी 7 जून को ही मनाया गया। इसका थीम क्या है इसे आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना है, इसका थीम क्या है वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे का। 8 जून को कौन सा डे मनाया गया, वर्ल्ड ओशियन डे।
वर्ल्ड ओशियन डे। तो वहीं 9 जून को कौन सा दिवस मनाया गया? 9 जून को मनाया गया दोस्तों accreditation day, accreditation day, world accreditation day, और इसी को बोला जाता है विश्व प्रत्यापन दिवस। चलिए हम लोग इंपॉर्टेंट डेज को एक बार रिवीजन कर लिए और डेली रिवीजन करने से याद रहेगा हम लोगों को। चल अब क्या है कि नागंगोम डिंको सिंह, ठीक है, नागंगोम डिंको सिंह जिनका निधन हो गया है, ठीक है, बहुत ही दुखद घटना है दोस्तों। इनका निधन अभी बहुत ज़्यादा ये एज के नहीं थे, बयालीस वर्ष इनका एज था और एशियाई गेम्स में ये स्वर्ण पदक भारत के लिए जीते थे। स्वर्ण पदक एशियाई गेम्स में, एशियन गेम्स में स्वर्ण पदक भारत के लिए जीते थे और इनका निधन हो गया है। और प्रधानमंत्री राष्ट्रपति ने इनके निधन पर शोक जताया। प्रधानमंत्री पीएम मोदी और राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इनके निधन पर शोक जताया है ट्विटर के माध्यम से। तो ये कौन थे? ये एक बॉक्सर थे, ठीक है, बॉक्सर थे। बॉक्सिंग में इन्होंने गोल्ड मेडल लिया था एशियन गेम्स में। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि पीएम मोदी ने डिंको सिंह को श्रद्धांजलि देते हुए ट्वीट कर लिखा कि डिंको सिंह सुपरस्टार थे, उनके जरिए बॉक्सिंग को लोकप्रियता और नई ऊंचाइयां मिली। उनके निधन से मैं बेहद दुखी हूं, मैं शोक संतृप्त परिवार के प्रति संवेदना प्रकट करता हूं। ये पीएम मोदी का ट्विटर अकाउंट से ट्वीट किया गया था इस ये, ठीक है। तो यहां से बात पता चली कि नागोंगोम डिंको सिंह जिनका निधन हो गया वो वो एक बॉक्सर थे। ये क्वेश्चन एग्जाम में बनेगा ही बनेगा। चलिए अरब भारत ऊर्जा मंच, ठीक है, अरब भारत ऊर्जा मंच यानी कि अरेबियन इंडिया एनर्जी फोरम, ठीक है, जो इसका मीटिंग हुआ, ठीक है, इसका कौन सा संस्करण वाला अभी हाल ही में संपन्न हुआ? अरब भारत ऊर्जा मंच का कौन सा संस्करण? तो ये पहला था, ठीक है, अरब भारत ऊर्जा मंच का जो मीटिंग हुआ है, वर्चुअली हुआ है, तो ये इसका पहला संस्करण था। ये किस लिए किया गया? ये जो अरब भारत ऊर्जा मंच है, ऊर्जा सहयोग बढ़ाने, ठीक है, ऊर्जा एनर्जी के क्षेत्र में अपने कोऑपरेशन को बढ़ाने के लिए और बिजली व्यापार को, इलेक्ट्रिसिटी के व्यापार को बढ़ावा देने के लिए कैसे कैसे किया जाएगा, ऊर्जा का किस तरह से हम लोग डेवलपमेंट, एनर्जी किस तरह से डेवलप किया जाए, बिजली व्यापार को किस तरह से बढ़ावा दिया जाए, इसके तरीकों पर इस ऊर्जा मंच में क्या किया गया, चर्चा किया गया, इस ऊर्जा मंच पर चर्चा किया गया। विदेश मंत्रालय द्वारा यह बताया गया, भारत के विदेश मंत्रालय द्वारा यह बताया गया कि इस कार्यक्रम को भारत और मोरक्को किंगडम के अध्यक्षता में दोनों का क्या हुआ, को अध्यक्षता हुआ, ठीक है, दोनों ने मिलकर इसको वर्चुअल माध्यम से आयोजित करवाया, ठीक है, भारत और मोरक्को। चलिए बात कर लेते हैं भारत की ओर से कौन थे। तो बिजली राज्य मंत्री, भारत की ओर से बिजली राज्य मंत्री जो स्वतंत्र प्रभार हैं आर के सिंह, ठीक है, आर के सिंह और भारत की ओर से इन्होंने भाग लिया। वहीं बात करते हैं मोरक्को के ऊर्जा और खान मंत्री जो हैं अजीज रब्बा, ठीक है, मोरक्को के ऊर्जा और खान मंत्री अजीज रब्बा और अरब लीग के आर्थिक मामलों के सहायक महासचिव हस, कमल हसन अली ने इस मीटिंग को क्या किया, संबोधित किया। और अरब भारत ऊर्जा मंच का ये फर्स्ट संस्करण था, फर्स्ट एडिशन था। और किस लिए किया गया, तो ऊर्जा क्षेत्र में बढ़ावा देने के लिए, बिजली व्यापार को बढ़ावा देने के तौर तरीकों पर इस पर विचार किया गया। वर्चुअली इसका क्या किया गया, मीटिंग को अटेंड किया गया। चलिए वही बात करते हैं कि बिटकॉइन जो कि एक क्रिप्टो करेंसी है, ठीक है, बिटकॉइन जो कि एक क्रिप्टो करेंसी है, इसको अपने लीगल करेंसी के रूप में दर्जा देने वाला, बिटकॉइन को लीगल करेंसी, लीगल टेंडर के रूप में दर्जा देने वाला दुनिया का पहला देश कौन है? दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? तो दोस्तों दुनिया का पहला देश एल सल्वाडोर बन गया है। एल सल्वाडोर ने बोला कि बिटकॉइन को हम लीगल करेंसी का दर्जा देते हैं। तो एल, एल सल्वाडोर का जो संसद है जिसे कांग्रेस कहा जाता है, ठीक है, एल सल्वाडोर का संसद में इस बिल को पेश किया गया कि हम लोग बिटकॉइन को एक लीगल करेंसी के रूप में उपाधि देंगे, दर्जा देंगे। और ये 90 दिनों में यहाँ पर कहा गया कि 90 दिनों में इस कानून को लागू कर दिया जाएगा, 90 दिनों में इस कानून को लागू कर दिया जाएगा। बात करते हैं वहीं एल सल्वाडोर का जो राष्ट्रपति है कौन है, नाइब बुकेले, ठीक है, नाइब बुकेले साहब के द्वारा ये कहा गया कि बिटकॉइन को हम लोग अब लीगल करेंसी का दर्जा देंगे। तो आप लोग को अगर पता होगा कि बिटकॉइन क्या होता है, देखिए बिटकॉइन एक डिजिटल करेंसी है, बोल सकते हैं ये डिजिटल करेंसी है। बिटकॉइन क्या है, एक डिजिटल करेंसी। आपको दिख रहा होगा जैसे फिजिकल करेंसी आप लोग देखते होंगे अपने हाथ में, या फिर वो जो करेंसी जो आप लोग देख रहे होंगे जो पेटीएम से करते हैं, भारत पे से करते हैं, उस टाइप का नहीं है। ये बिटकॉइन एक डिजिटल करेंसी है, इलेक्ट्रॉनिकली ये क्या होता है, स्टोर होता है। आप इसको ना देख सकते हैं ना इसको छू सकते हैं, बस क्या कर सकते हैं, इसको ट्रांसफर कर सकते हैं। जैसे किसी अन्य करेंसी से आप अपने सामान को खरीद सकते हैं, होटल बुक कर सकते हैं, फ्लाइट बुक कर सकते हैं, ठीक है, कोई सामान ले सकते हैं, ऑर्डर कोई बुक करवा सकते हैं, तो वो सारा कुछ आप बिटकॉइन के जरिए कर सकते हैं, ठीक है, बिटकॉइन के जरिए कर सकते हैं। बिटकॉइन पर किसी भी सरकार या कोई व्यक्ति का, किसी भी व्यक्ति का स्वामित्व तो या फिर मालिकाना हक नहीं होता है, ठीक है। तो बिटकॉइन एक बहुत ही अभी, अभी हाल ही में ये बहुत ही कंट्रोवर्सी चला था बिटकॉइन पर, तो अभी इन्होंने बिटकॉइन को क्या किया है, बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी को क्या किया है, अपना लीगल टेंडर, लीगल करेंसी के रूप में दर्जा दे दिया है, ठीक है। तो यहाँ से ये पता चला कि दुनिया भर में फर्स्ट कंट्री हुआ जो बिटकॉइन को लीगल करेंसी के रूप में दर्जा दे दिया है। चलिए बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन पर। फेसबुक ने अपने शिकायत अधिकारी यानी कि ग्रीवांस ऑफिसर के रूप में किसे नियुक्त किया है? अभी-अभी जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है, जैसे कि ट्विटर हो गया, व्हाट्सएप हो गया, फेसबुक हो गया, जिसका कि 50 लाख से अधिक यूजर है इंडिया में, ठीक है। तो इसके साथ आईटी डिपार्टमेंट जो हमारा है, ठीक है, आईटी मिनिस्ट्री जो रविश्री रविशंकर हैं, ठीक है, तो इनके द्वारा कहा, इनके बीच में डिस्प्यूट चल रहा था कि, कि आपको क्या करना होगा, अपना जितने भी जितने भी आपको आपके कौन क्या शिकायत हो रहा है, आपके आपके इंफॉर्मेशन को आपके वेबसाइट पर यहाँ पर डालना होगा और भारत से आपको शिकायत अधिकारी यानी कि ग्रीवांस ऑफिसर, नोडल अधिकारी को नियुक्त करना होगा भारत से ही। तो व्हाट्सएप ने व्हाट्सएप ने परेश बिलाल को अभी ही 29 मई को भारत से क्या किया था, ग्रीवांस ऑफिसर के रूप में इसे नियुक्त किया था परेश लाल को, जिसको हमने बताया था अपने वीडियो में, 29 मई को व्हाट्सएप ने किया था। तो स्फूर्ति प्रिया को, ठीक है, स्फूर्ति प्रिया को फेसबुक ने फेसबुक ने स्फूर्ति प्रिया को अभी अपने ग्रीवांस ऑफिसर के रूप में इंडिया में इसे नियुक्त किया है। तो बात करते हैं वही मयूर मयूरी कांगो की, तो ये गूगल इंडिया की हेड है और सत्य नडेला माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं। तो यहां से हो गया फेसबुक और व्हाट्सएप के हमने देख लिया, ठीक है, फेसबुक का स्फूर्ति प्रिया। rbi का डेप्यूटी गवर्नर महेश कुमार जैन, ठीक है, rbi का डेप्यूटी गवर्नर महेश कुमार जैन का अभी कार्यकाल खत्म होने वाला था, लेकिन इसके कार्यकाल को कितने सालों के लिए फिर से बढ़ा दिया गया है? तो महेश कुमार जैन के कार्यकाल को दो साल के लिए बढ़ा दिया गया है। महेश कुमार जैन के कार्यकाल को दो साल के लिए बढ़ा दिया गया है। हम लोग जानते हैं कि rbi में एक गवर्नर होता है और चार डेप्यूटी गवर्नर होता है। अभी गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। और चार जो डेप्यूटी गवर्नर हैं, चार डेप्यूटी गवर्नर, उनके नाम है माइकल पात्रा, ठीक है, माइकल पात्रा। वहीं बात करते हैं माइकल पात्रा, वो उसके बाद एम राजेश्वर राव, एम राजेश्वर राव, और उसके बाद रविशंकर, ठीक है, इसका अभी अभी डिप्यूटी गवर्नर के रूप में इसका नियुक्ति हुआ था, फोर्थ डेप्यूटी गवर्नर के रूप में। और एक है महेश कुमार जैन, और इन्हीं का कार्यकाल अभी दो साल के लिए बढ़ा दिया गया है, दो साल के लिए बढ़ा दिया गया है। तो आपको याद रखना है इस बात को। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर कि एलआईसी के चेयरमैन एम आर कुमार थे, एलआईसी के चेयरमैन एम आर कुमार थे और इनका कार्यकाल जो था 30 जून 2021 को खत्म होने वाला था। एम आर कुमार का कार्यकाल टेन्योर जो था वो क्या था, 30 जून 2021 को एलआईसी के चेयरमैन है और 30 जून 2021 को इनका कार्यकाल खत्म होने वाला था, लेकिन इसका कार्यकाल अभी बढ़ा दिया गया है। और कब तक बढ़ा दिया गया है? तो 13 मार्च 2022 तक इनके कार्यकाल को बढ़ा दिया गया है। एम आर कुमार अब 13 मार्च 2022 तक एलआईसी के चेयरमैन के पद पर पदस्थापित रहेंगे, ठीक है। तो वहीं बात करते हैं एलआईसी की। तो एलआईसी का जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है, एलआईसी का हेडक्वार्टर मुंबई में है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो एक सितंबर, एक सितंबर उन्नीस सौ छप्पन, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स को एलआईसी की स्थापना हुई थी। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप यहां से याद रखिएगा, ठीक है। देखिए भारत पे, भारत पे जैसे पेटीएम है, गूगल पे है, वैसे ही भारत पे है, ठीक है, ट्रांजैक्शन करने के लिए, ठीक है, करेंसी को ट्रांजैक्ट करने के लिए अपने, अ, क्या कर जो ट्रांजैक्शन के लिए भारत पे ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, ठीक है, भारत पे ने आईसीसी के साथ जो पार्टनरशिप किया है, कब तक का पार्टनरशिप किया है, तो 2023 तक भारत पे आईसीसी के साथ पार्टनरशिप किया है। इसके अंतर्गत भारत पे जो होगा आईसीसी के जितने भी इवेंट्स होंगे, ठीक है, आईसीसी के जितने भी इवेंट्स होंगे, ठीक है, ओडीआई हो, ठीक है, टेस्ट हो, मेंस वाला हो, वुमेन्स वाला हो, जितने भी 2023 तक होंगे उसके ब्रॉडकास्टिंग, ठीक है, उसके जो ब्रॉडकास्टिंग होगा और जो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर वो क्या करेगा, भारत पे उसको सहयोग करेगा, आईसीसी को क्या करेगा, सहयोग करेगा 2023 तक। 2023 में <clears throat> 2023 में भारत वाला, भारत में होने वाला है कौन सा, ये मेंस वर्ल्ड कप, ठीक है, मेंस वर्ल्ड कप और आपका वही world test championship <clears throat> sorry world test championship जो 2023 में होने वाला है, तब तक भारत पे क्या करेगा, आईसीसी के साथ पार्टनरशिप किया है कि आपके डिजिटल ब्रॉडकास्टिंग और इसे ये सबको हम सहयोग करेंगे, ठीक है। चलिए तो वही भारत पे की बात कर लेते हैं। चलिए भारत पे, भारत पे की, तो भारत पे का हेडक्वार्टर कहाँ है? भारत पे का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में, ठीक है, न्यू दिल्ली में। और इसके अभी सीईओ कौन है? इसके सीईओ हैं अश्नीर ग्रोवर, आपको इसे भी याद रखना है। भारत पे के सीईओ हैं अश्नीर ग्रोवर और इसकी स्थापना कब की गई थी? 2018 में। भारत पे की स्थापना 2018 में की गई थी, तो आपको यहां से ये याद रखना है। आईसीसी का हेडक्वार्टर कहाँ है? दुबई में। आईसीसी का हेडक्वार्टर दुबई में है। देखिए अभी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि PEN printer Pinter prize, PEN Pinter prize किसे अभी 2021 वाला दिया गया? तो जिम्बाब्वे की एक लेखिका है, ठीक है, पेन पिंटर प्राइज दिया जाता है लेखक तथा कवियों को, ठीक है, राइटर तथा पोएट सबको ये क्या किया जाता है, ये पेन पिंटर प्राइज दिया जाता है, हर वर्ष देते हैं, ठीक है। और 2021 वाला मिला है इसको, जिम्बाब्वे की एक लेखिका है। और ये जो लेखक कवि है, जैसे कि नाटक लिखा, कविता, निबंध, उपन्यास, ये सब लिखने में जो उत्कृष्ट योगदान देता है, उनके लेखकों, उसके लेखन को क्या किया जाता है, पेन प्रिंटर प्राइज हर साल दिया जाता है। तो इस बार दिया गया है सित्सी, सित्सी दंगरेम्बागा, दंगर, दंगरेम्बागा को, ठीक है, आप यहां से देख लीजिएगा, डंगर रेमगा को, ठीक है, ये दिया गया है सित्सी डंगर रेमगा को दिया गया है। जिम्बाब्वे की ये लेखिका हैं और इन्हें पेन प्रिंटर प्राइज 2021 से सम्मानित किया गया है। बात करते हैं इन्हें जो बुकर प्राइज 2020 के लिए भी नॉमिनेट किए गए, नॉमिनी, ये बुकर प्राइज के लिए भी नॉमिनीज है, ठीक है। उसके बाद डेविड डियोप आप यहाँ पर देख रहे होंगे, ये इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2021 के विजेता रहे हैं। इंटरनेशनल बुकर प्राइज जिसे कि मैन बुकर प्राइज भी कहा जाता था, और 2005 में इंटरनेशनल बुकर प्राइज का स्टार्टिंग हुआ था, तो इंटरनेशनल बुकर प्राइज का जो अभी विजेता रहे हैं डेविड डियोप रहे हैं। और अन्ना मोस <clears throat> मोस्कोविकिस, ठीक है, ये इसी डेविड डियोप के साथ ही इनको ये प्राइज दिया गया है। तो जो बुक डेविड डियोप लिखे थे उनके ये ट्रांसलेटर थे फ्रेंच में, ठीक है। और ये मैरिके लुकस रेजनेवेल्ड को दिया गया है 2020 वाला इंटरनेशनल बुकर प्राइज। और पेन पिंटर प्राइज इन्हें मिला है, जिम्बाब्वे की लेखिका है। और इनको किस बुक के लिए मिला है तो आपको इतना बड़ा बुक याद नहीं रखना है, केवल थोड़ा सा इसको देख लेना है। Ability to, ability to capture, ability to capture and communicate, ability to capture and communicate vital truths, vital truths even amidst, even amidst times upheaval, ठीक है, अपहीवल। आपको ये याद रखना है, ability to capture, capture and communicate, ability to capture and communicate, इतना याद रखेंगे तो आपको ये पता रहेगा, ठीक है। जिम्बाब्वे की लेखिका हैं और इन्हें पेन पिंटर प्राइज 2021 से नवाजा गया। चलिए बात करते हैं कि क्रिक्रू वेबसाइट किन्होंने लॉन्च किया है। ये जो क्रिक्रू वेबसाइट है ये किनका वेबसाइट है और ये किन्होंने लॉन्च किया है। तो देखिए एक ये जो है ना क्रिकेट कोचिंग वेबसाइट है, ठीक है। एक क्रिकेट को, ये क्रिकेट के, के, के फील्ड में ये क्या करेगा, कोच, कोचिंग देगा, ठीक है। ये वो क्रिकेट कोचिंग वेबसाइट है क्रिक्रू, और ये जो है वीरेंद्र सहवाग के द्वारा इन्हें लॉन्च किया गया है। तो क्रिक्रू वेबसाइट वीरेंद्र सहवाग की वेबसाइट है और इनके द्वारा लॉन्च किया गया है वीरेंद्र सहवाग की। वहीं बात करते हैं कि सचिन तेंदुलकर, सौरव गांगुली, वीवीएस लक्ष्मण, तो आप इसके कुछ फैक्ट को याद रखिएगा। जैसे सचिन तेंदुलकर की अभी अभी बुक आई थी, ठीक है, उसका नाम था playing it my way, playing it my way. तो वहीं सौरभ गांगुली के बुक का नाम क्या है, जो कि एग्जाम में पूछता ही पूछता है ये सब, तो a century is not enough, a century is not enough. तो वहीं बात करते हैं वीवीएस लक्ष्मण की, तो 281 एंड बियॉन्ड इनकी ऑटोबायोग्राफी है। तो ये रहा आज का इंपॉर्टेंट current affairs. आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगता है, इंफॉर्मेशनल लगता है, तो आप हमारे वीडियोज को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर दबाएं, लोगों को बताएं कि हमारे चैनल पर सारे कोर्सेज, जितने भी प्रतियोगी परीक्षाएं होते हैं आपके लिए, उन सारे कोर्सेज को लॉन्च किया जा रहा है और किया जाएगा भविष्य में। अगर आपका सपोर्ट और प्यार हमें मिलता रहा तो आप इसी तरह से मिलता रहा तो आपके लिए बहुत सारे कोर्सेज यहाँ पर लॉन्च किए जाएंगे और उत्कृष्ट गुणवत्ता का कंटेंट आप लोगों के सामने हम हमारा टीम लाने का कोशिश करेगा और 100% लेकर आएगा, ठीक है। तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए और इसका एडवांटेज उठाते रहिए, ठीक है। तब तक के लिए अगले क्लास में हम मिलते हैं, तब तक के लिए आप सेफ रहें और स्वस्थ रहें। जय हिंद।